लेफ्ट साइड आंख के साइड में लेटरल कैंथल एरिया पे scar है, एक आईब्रो के ऊपर scar है। ऊपर वाला scar बहुत फेंट scar है, छोटा है, इसमें हम लोग लेज़र सेशंस करेंगे और नीचे वाले में scar revision surgery with laser करेंगे। तो स्टार्ट कर रहे हैं, मार्किंग करते हैं कि कितना टिश्यू हम लोग हटाएंगे और फिर सर्जरी एंड लेज़र। ये हो गई है आपकी scar revision surgery. आँख के नीचे साइड में जो scar था उसके लिए सर्जरी विथ लेज़र और ऊपर वाले scar के लिए सिर्फ लेज़र। सेवन डेज़ के बाद स्टिचेस निकालेंगे, वन मंथ के बाद एक बार कम से कम लेज़र और करेंगे। एक बार आँख खोल के दिखाइए तो, खोलिए आँख, हाँ खिंचाव हम देखना चाहते हैं। हल्का सा हैवीनेस, हल्का खिंचाव होता है, विथ टाइम फिर वो ख़त्म हो जाएगा, वो रहेगा नहीं। आँख के साइड में scar था, एक वीक पहले सर्जरी हुई थी, आज स्टिचेस निकाले हैं। जब भी इस तरह आइज़ के साइड में, लिड के साइड में या नीचे कोई scar रहता है तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट उसमें ये हो जाता है कि सर्जरी के बाद कोई खिंचाव ना आए। एक बार अपनी आंखें खोलिए, आप आँख खोलिए, सामने से देखते हुए जरा सा कंपेयर करते हैं। हल्का सा पफीनेस लग रहा है लोअर आईलिड में, पहले ज़्यादा था, अभी कम हो गया है और आने वाले टू थ्री वीक्स में ये कंपनसेट कर जाएगा। मतलब जब भी सर्जरी करते हैं थोड़ा सा खिंचाव तो आता है, लेकिन वो इतना जेन्युइन और उसका लाइन इतना फोर्स वेक्टर इस तरह से अरेंज किया जाता है कि वो जो स्ट्रेच है, वो खिंचाव है, वो किसी तरह से भी आइज़ के मूवमेंट में या लिड के पोजीशन में कोई इंटरफेरेंस ना क्रिएट करे। Scar आपका निकल चुका है, थोड़ी सी रेडनेस, इसमें anti scar medicine, follow up में laser session, silicone gel sheet, वो सारी चीज़ें यूज़ करेंगे तो ये scar ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा। आपको ठीक दिख रहा था अभी?
हाँ।
अच्छा रहेगा आगे। एक महीने के बाद लेजर सेशन के लिए मिलेंगे और जो एडवाइस अभी करेंगे उसको आप फॉलो करेंगे।